में हम एक साइंटिस्ट को देखते हैं जो दोनों हस्बैंड वाइफ थे, जिसमें हस्बैंड का नाम क्लाइव और बीवी का नाम एल्सा था। और ये दोनों असल में जेनेटिक साइंटिस्ट थे, यानी कि एनिमल्स के डी एन ए को मिक्सअप करके एक नया एनिमल और क्रिएचर बनाए। और दोनों भी एक मेडिसिन बनाने वाले कंपनी के लिए वो काम करते थे और इस कंपनी का नाम नर्ग था, N E R D nerd. और एल्सा इस कंपनी के लिए ये काम करते थे कि पहले तो ये दो एनिमल्स के डी एन ए को मिक्स करते थे जिससे एक नया एनिमल बनता है और उन एनिमल्स की प्रोटीन से किसी खतरनाक बीमारी की मेडिसिन बनाई जा सकती थी। रिसेंटली इन्होंने रिसर्च कर कर एक नया क्रिएचर बनाया था जो कि एक मेल था और दिखने में बिल्कुल डिफरेंट था। सेम ऐसा ही एनिमल वो पहले भी बना चुके थे जो कि फीमेल थी। अब ये उन दोनों क्रिएचर्स को एक दूसरे के आमने सामने लाते हैं और वो दोनों एनिमल्स एक दूसरे से बहुत प्यार से मिलते हैं, यानी वो दोनों एनिमल्स एक दूसरे को पसंद कर रहे थे। इसका मतलब ये था उनका एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो गया था। ये देखकर वो अपने बॉस के पास जाते हैं और उन्हें बताते हैं कि हमने बहुत सारे एनिमल्स के डी एन ए को मिक्सअप कर कर एक तरह का एनिमल बनाया है और इस एनिमल के प्रोटीन से हम बहुत सारी खतरनाक बीमारियों पर मेडिसिन ढूंढ सकते हैं। और इसके साथ साथ हमने एक नया तरीका भी डिस्कवर किया है और ये कि हम इंसान और जानवर के डी एन ए को मिक्सअप करके एक नई ब्रीड बना सकते हैं जिससे हम डेफिनेटली बहुत सारी बीमारियों पर मेडिसिन बना सकते हैं। उनकी बॉस बताती है जो काम तुम कर रही हो और जो एक्सपेरिमेंट तुम लोगों ने किया उससे कंपनी बहुत खुश है और जिस चीज की अब तुम बात कर रहे हो यानी कि इंसान और एनिमल के डी एन ए को मिक्सअप करने की, उसके लिए कंपनी इतनी जल्दी एग्री नहीं होगी क्योंकि जो जानवर तुमने बनाए हैं उनकी प्रोटीन को यूज करके हम मेडिसिन तो बना लेंगे। इसीलिए इसके बाद अब सारे रिसर्च को छोड़कर मेडिसिन बनाने पर फोकस किया जाएगा। जिस पर क्लाइव और एल्सा बोलते हैं कि हमने अगर इस काम को इंस्टेंटली स्टार्ट नहीं किया तो कोई और कर देगा। जिस पर उसकी बॉस कहती है कि हमने कब कहा कि ये काम हम नहीं करेंगे, ये काम हम जरूर करेंगे, लेकिन उससे पहले फिलहाल तो हमें मेडिसिन बनानी है और इसे मार्केट में लाएंगे और उसके बाद तुम्हारे प्रोजेक्ट पर काम किया जाएगा। इसीलिए वो उन दोनों को भी मना कर देती है। इस बात से वो दोनों भी डिसपॉइंट हो जाते हैं क्योंकि वो जेनेटिक साइंटिस्ट थे जो किसी कंपनी के लिए उन्होंने बनाए हुए क्रिएचर के अंदर से प्रोटीन निकाल कर मेडिसिन नहीं बना सकते थे। इसीलिए वो डिसाइड करते हैं कि हम सीक्रेटली इस रिसर्च को जारी रखेंगे। इसीलिए ये अपना काम स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन इस काम को आगे बढ़ाने के लिए उन्हें इंसानों का डी एन ए चाहिए था, इसीलिए एल्सा क्लाइन को किसी का डी एन ए ला कर देती है। क्लाइव पूछता है कि ये किसका डी एन ए है, जिस पर एल्सा बताती है ये किसी अननोन पर्सन का डी एन ए है और ये फिर इस डी एन ए को लेकर बाकी के सारे क्रिएचर्स के डी एन ए को मिलाकर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। उसके लिए ये बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करते हैं, लेकिन इन्हें सक्सेस हासिल नहीं होती। इस वाक्य से वो बहुत ज्यादा नाराज हो जाते हैं। एक दिन एल्सा और एक डी एन ए लेकर आती है और बताती है कि ये सबसे बेस्ट डी एन ए है और इसीलिए अब हम हमारा अगला एक्सपेरिमेंट इस वाले डी एन ए पर करेंगे। बाद में वो उस डी एन ए को लेकर सभी डी एन ए को मिक्सअप करने की कोशिश करते हैं और कड़ी मेहनत के बाद इनका एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल होता है, यानी एनिमल का डी एन ए और इंसान का डी एन ए एक साथ मिल रहा था। और अब इन लोगों के पास एक यूनिक किस्म का डी एन ए था जो इंसान और जानवर के डी एन ए को मिक्सअप कर कर बनाया था। अब जबकि ये इलीगल बात थी, इसी वजह से क्लाइव इस रिसर्च को आगे बढ़ाना नहीं चाहता था, लेकिन एल्सा ऐसा नहीं चाहती थी, वो इस रिसर्च को आगे बढ़ाना चाहती थी। इसीलिए वो उस नए डी एन ए को लेकर एक रूम में चली जाती है। उस रूम में एक ऐसी मशीन थी जिसमें डी एन ए डालकर उसकी ग्रोथ की जा सकती थी, यानी कोई भी जानवर उस मशीन के अंदर इंक्रीज होता जाता था। तभी एल्सा उस मशीन में उस डी एन ए को डाल देती है। क्लाइव उसे बताता है कि ये कोई अच्छा काम नहीं कर रहे हैं हम, किसी को बनाना और फिर उसे मार डालना। एल्सा कहती है कि इस दुनिया में काफी सारे लोग मरते हैं, पता नहीं शायद ही हमारे इस एक्सपेरिमेंट के बाद और किसी की भी जान बच पाए। जिस पर क्लाइव एल्सा की बातें मान लेता है, जिसके बाद वो अपने काम को स्टार्ट कर देते हैं। मगर हैरान करने वाली बात तो ये है, जिस मशीन में उसने वो डी एन ए डाला था उसकी ग्रोथ तेजी से बढ़ती जा रही थी। चेक करने पर उन्हें पता चलता है कि बच्चा बिल्कुल नॉर्मल है। तभी उस लैब का अलार्म बजने लगता है और जब ये चेक करने के लिए जाते हैं तो वो देखते हैं कि बच्चा पूरी तरह से डेवलप हो चुका है, यानी वो पैदा होने के लिए, डेवलप होने के लिए बाहर आने वाला है। इसीलिए वो उसे बाहर निकाल लेते हैं, जो काफी अजीब था। क्लाइव इस क्रिएचर को मारना चाहता था, लेकिन एल्सा ऐसा कहती है कि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, क्या पता हमने एक सक्सेसफुल क्रिएचर बनाया हो। क्लाइव उसकी बातें नहीं मान रहा था, इसीलिए वो उस जगह पर जाते हैं जहाँ पर वो क्रिएचर था, क्योंकि अब वो दोनों मिलकर उसे मारना चाहते थे। लेकिन वहाँ पर जाते ही उन्हें पता चलता है कि वो तो पहले ही मर चुका है, इसीलिए क्लाइव वहाँ से चला जाता है और एल्सा कहती है कि अब खतरे वाली कोई बात नहीं है। तभी एल्सा उस बॉक्स को ओपन करती है और जब वो चेक करती है तभी उसे पता चलता है कि यहाँ पर कोई बच्चा, कोई क्रिएचर नहीं है, ये तो सिर्फ और सिर्फ एक स्किन है और उस मांस में से वो क्रिएचर बाहर निकल चुका है जो इसी लैब में है। तभी वो उस क्रिएचर को देखती है जिसके दो पैर थे। बाहर से क्लाइव भी उस क्रिएचर को देख लेता है और वो एल्सा को कहता है कि जल्दी से तुम बाहर आ जाओ, मैं पॉइजन गैस ऑन कर रहा हूँ। मगर एल्सा क्लाइव की बात नहीं मानती और वो उस क्रिएचर को कहती है कि मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊंगी, तुम बिल्कुल मत डरो। और ये सुनने के बाद वो अजीब सा क्रिएचर एल्सा के पास आ जाता है और वो डरता भी नहीं। तभी पीछे से क्लाइव एक रॉड लेकर आता है जिसे देखकर क्रिएचर को गुस्सा आ जाता है। बाद में क्लाइव और एल्सा वहाँ से बाहर आ जाते हैं। क्लाइव एल्सा को कहता है कि मैं पॉइजन गैस ऑन कर रहा हूँ क्योंकि मैं इस क्रिएचर को जिंदा नहीं रख सकता, मैं इसे मारना चाहता हूँ। जिस पर एल्सा कहती है कि नहीं, हम इसे सिर्फ और सिर्फ बेहोश कर देंगे, मैं देखना चाहती हूँ कि हमने क्या बनाया है। इसीलिए वो उसे बेहोश कर कर एग्जामिन करने लगते हैं। तभी उन्हें ये पता चलता है कि ये क्रिएचर फीमेल है जो बहुत फास्टली ग्रो कर रही है और एक टाइम ऐसा आ जाएगा ये डेवलप हो जाने के बाद मर जाएगी, क्योंकि इस क्रिएचर का लाइफ साइकिल बहुत छोटा है। आहिस्ता आहिस्ता ये क्रिएचर बड़ा होता जा रहा था, डेवलप होता जा रहा था, उसके हाथ पैर निकलने लगते हैं, उसका दिमाग भी डेवलप हो जाता है और एल्सा उसे इमोशनली कनेक्ट भी होती जा रही थी। वो उसे खाना खिलाती थी, डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज सिखाती थी एक दिन वो उस क्रिएचर को बहुत सारे अल्फाबेट्स देती है और वो उसे बताती है कि इस अल्फाबेट्स को ऐसे क्रिएट करो कि जिससे मेरा नाम बने, मगर वो क्रिएचर नर्ड बना देती है, यानी कि एन ई आर डी, जो इस कंपनी का नाम था, क्योंकि उसने एल्सा के शर्ट पर ये अल्फाबेट्स देखे थे। ये देखकर एल्सा बहुत खुश हो जाती है। तभी वहाँ पर क्लाइव आ जाता है जो उस क्रिएचर को बिल्कुल भी लाइक नहीं करता था। वो कहता है कि इस क्रिएचर को बाहर किसने निकाला, अंदर रखो इसे, और इसकी दुम भी कवर होनी चाहिए। असल में उस क्रिएचर की दुम भी थी। एल्सा क्लाइव को कहती है कि इसे जानवर मत कहो। क्लाइव कहता है कि तो फिर मैं क्या कहूँ इसे, तो तुम इसे ड्राइन कहो, क्योंकि इसने अभी अभी N E R D nerd alphabets को जोड़कर एक नाम बनाया है, क्योंकि इसने अभी अल्फाबेट्स को जोड़कर नर्ड बनाया था और उसे उल्टा कर कर ड्रन बनता है। एक दिन क्लाइव का भाई भी ड्रन को देख लेता है और उसे ड्रन की सारी रियलिटी पता चल जाती है। क्योंकि वो ड्रन को वहाँ पर नहीं रख सकते थे, इसीलिए वो उसे एक फार्म हाउस में पहुँचा देते हैं। और अब ये वक्त आ चुका था कि उसे कंपनी के सामने प्रेजेंटेशन देनी थी उन क्रिएचर्स के बारे में जिनको उन्होंने पहले बनाया था। और जब वो उन दोनों क्रिएचर्स को कंपनी के सामने लाते हैं तब वो दोनों क्रिएचर्स एक दूसरे से लड़ने लगते हैं और इसी में ही इनकी मौत हो जाती है। और इस बात की वजह से वो काफी ज्यादा डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं। बाद में वो उन दोनों क्रिएचर्स का लड़ने का रीजन ढूंढते हैं तो उन लोगों को पता चलता है कि उन क्रिएचर में जो फीमेल क्रिएचर थी उसने अपना जेंडर चेंज कर लिया था और वो मेल बन चुकी थी, क्योंकि उस एनिमल के अंदर एक ऐसा डी एन ए था जो खुद का जेंडर कन्वर्ट कर सकता था। और एल्सा और क्लाइव को ये बात अब तक पता नहीं चली क्योंकि वो ड्रन के साथ अपने दूसरे एक्सपेरिमेंट में बहुत ज्यादा बिजी थे, जहाँ पर वो टाइम ही नहीं दे पाए। ड्रन अभी काफी बड़ी हो चुकी थी और एल्सा उसे अपने बच्चे की तरह ही ट्रीट करती थी, उसे सब कुछ सिखाती है, उसे प्यार करती है। लेकिन एक दिन ड्रन भागकर जंगल में चली जाती है। जब क्लाइव और एल्सा उसे चेक करने के लिए जाते हैं तो वो देखते हैं कि ड्रन ने एक रैबिट को मार दिया है और वो उसे खा रही है। इसके बाद वो दोनों उसे घर ले आते हैं। एल्सा जब उसे खाना देती है तो वो खाना नहीं खाती और वो उसे कहती है कि मैं इस बोर जगह पर काफी ज्यादा बोर हो चुकी हूँ। ये बात वो उसकी जुबान से नहीं बताती, पर अल्फाबेट्स की मदद से वो टी डी एस लिख देती है, यानी मैं यहाँ पर बहुत ज्यादा बोर हो रही हूँ। तभी वो छत को फाड़कर ऊपर चली जाती है। तभी उसके पीछे पीछे क्लाइव और एल्सा भी चली जाती है। अब वो देखते हैं कि ड्रन के तो विंग्स भी निकल आए हैं। अब वो उड़ने ही वाली होती है तभी क्लाइव उसे कहता है कि रुको, हम तुमसे प्यार करते हैं, हमें तुम्हारी जरूरत है, हम तुम्हें अपने पास रखेंगे। ये सुनकर ड्रन के विंग्स अपने आप उसके अंदर चले जाते हैं। ड्रन का दिमाग अब काफी ज्यादा तेज हो चुका था, चीजों को अच्छा बुरा समझ पाती थी। तभी ड्रन को एक बिल्ली मिलती है, लेकिन एल्सा उसे वो बिल्ली ले लेती है क्योंकि एल्सा को डर था कि कहीं ड्रन उसे भी मार ना दे। आहिस्ता आहिस्ता हम हैरत में डालने वाली एक चीज को देखते हैं और वो ये बात थी कि ड्रन को क्लाइव अच्छा लगने लगा था। तभी ड्रन को पता चल जाता है कि जो उसके अंदर इंसान का डी एन ए है वो किसी और का नहीं बल्कि एल्सा का ही था। इस बात से क्लाइव एल्सा से नाराज हो जाता है और वो उसे कहता है कि तुमने अच्छा नहीं किया, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। आहिस्ता आहिस्ता एल्सा के अंदर से ड्रन का प्यार खत्म होता जा रहा था, इसीलिए एल्सा ड्रन को वो बिल्ली दे देती है।
जिसकी दुम नोकदार थी, जिस पूंछ से वो उस बिल्ली को मार डालती है। ये देखकर एल्सा को बहुत गुस्सा आता है और वो ड्रन को स्लैप कर देती है। थप्पड़ मारने की वजह से वो गुस्से से एल्सा के ऊपर आ जाती है और एल्सा के गले से चाबी निकालकर वहाँ से भाग जाती है। ड्रन के अलग अलग फेसेस उन लोगों के सामने आ रहे थे, जिसके बाद हम देखते हैं कि एल्सा वो प्रोटीन बनाने में कामयाब हो चुकी थी जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपनी ने उस पर लगाई थी। तभी क्लाइव अपने कैमरा की फुटेज में देख रहा होता है कि ड्रन कहाँ पर है और ड्रन उस वक्त पानी में होती है। अब क्लाइव को भी ड्रन अच्छी लगने लगी थी और वो लैपटॉप की स्क्रीन पर हाथ लगाता है। दूसरी तरफ ड्रन भी कैमरा को टच करती है, यानी वो क्लाइव के हाथ को अपना हाथ लगाती है क्योंकि वो जान चुकी थी कि क्लाइव उसे देख पा रहा है। ये देखकर क्लाइव काफी हैरान रह जाता है। फिर हम क्लाइव को देखते हैं जो उस फार्म हाउस में चला जाता है जहाँ पर ड्रन थी और आज वो यहाँ पर अकेला आया था। क्लाइव ड्रन को आवाज लगाता है लेकिन वो उसे कहाँ पर भी नजर नहीं आती। तभी क्लाइव पीछे मुड़कर देखता है तो वो देखता है कि उसके पीछे ड्रन खड़ी है। ड्रन क्लाइव के पास आकर बोलती है कि तुम मुझे अच्छे लगते हो, जिस पर क्लाइव कहता है कि नहीं, ये बुरी बात है। मगर अब जबकि क्लाइव को भी ड्रन पसंद थी, उसी वजह से वो उसकी फीलिंग्स को कंट्रोल नहीं कर पाता। लेकिन इतनी ही देर में वहाँ पर एल्सा आ जाती है और वो जब उन दोनों को साथ देखती है तो उसे बहुत बुरा फील होता है, इसीलिए वो नाराज होकर वहाँ से चली जाती है। अब जबकि ड्रन की दुम का इतना बड़ा नेल था जिससे किसी को भी खतरा था, इसीलिए एल्सा उसकी दुम काट देती है, जिससे क्लाइव बहुत ज्यादा सैड होता है और उन दोनों को अपनी गलती का एहसास होता है कि उन दोनों को ऐसा नहीं करना चाहिए था और उन दोनों को मिलकर ऐसा क्रिएचर नहीं बनाना चाहिए था। एल्सा कहती है कि जो प्रोटीन कंपनी को चाहिए था वो मैं बना चुकी हूँ, जो ड्रन के अंदर है बहुत ज्यादा है, और इसीलिए वो डिसाइड करते हैं कि वो ड्रन को मार देंगे। वो दोनों ड्रन के पास जाते हैं। वो देखते हैं कि ड्रन की हालत तो ऑलरेडी मरने वाली है और देखते ही देखते ड्रन मर जाती है, क्योंकि हम जानते हैं कि उसका लाइफ साइकिल इतना ही था। मरने के बाद उसे वो करीबी जगह पर दफना देते हैं। दफनाने के बाद क्लाइव का भाई वहाँ पर आ जाता है, उसके साथ और एक एम्प्लॉय आता है और उसका भाई भी उसके साथ काम करता था। तो क्लाइव का भाई कहता है कि मैं जानता हूँ तुम लोगों ने एक नया क्रिएचर बनाया है जो बिल्कुल इंसानों जैसा लगता है, क्योंकि जो प्रोटीन तुमने कंपनी को दिया है उसमें इंसान का डी एन ए भी शामिल है, इसीलिए अब मैं वो क्रिएचर देखना चाहता हूँ जो तुमने बनाया है। जिस पर वो उसे कहते हैं कि वो तो मर चुके हैं और हम उसे दफन भी कर चुके हैं। तभी किसी की चिल्लाने की जोरदार आवाज आती है और ये आवाज उनको वहाँ से आ रही थी जहाँ पर इन्होंने ड्रन को दफन किया था, इसीलिए वो जल्दी से उसकी तरफ भागते हैं। तब वहाँ पर वो देखते हैं कि जहाँ पर उन्होंने ड्रन को दफनाया था वो वहाँ पर नहीं है, ऊपर छत पर खड़ी थी, यानी वो दोबारा से जिंदा हो चुकी है और इस बार वो पावरफुल होने के साथ साथ खतरनाक भी लग रही थी, जिसके पंख भी बाहर आ गए हैं और उसकी दुम भी रिजनरेट हो चुकी थी क्योंकि उसे तो एल्सा ने काट दिया था। तभी ड्रन उन लोगों पर अटैक कर देती है और वो क्लाइव के भाई और उसके साथ जो एम्प्लॉय आया था उन दोनों को मार देती है। इसी क्लैश के दौरान क्लाइव भी इंजर्ड हो जाता है और वो बेहोश हो जाता है। इसके बाद ड्रन एल्सा के पास आती है और उसे पकड़ लेती है। यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि ड्रन ने अपना जेंडर अब चेंज कर लिया था क्योंकि उसके अंदर उस एनिमल का डी एन ए था जो खुद का जेंडर चेंज कर सकता था और अब वो मेल बन गई, इसीलिए वो एल्सा के पास आ जाती है। तभी पीछे से क्लाइव आकर लकड़ी की एक ड्रिल को उसके अंदर घुसा देता है जिससे ड्रन इंजर्ड हो जाता है, जिसके बाद वो एल्सा को छोड़ देता है। लेकिन बाद में वो उसी लकड़ी को निकाल कर क्लाइव पर अटैक कर देती है। तभी एल्सा पत्थर उठाकर ड्रन को मार देती है और उसके बाद एल्सा दोबारा उसे पत्थर से मारने लगती है, लेकिन अचानक से वो रुक जाती है और कुछ सोचने लगती है, क्योंकि हमने इसे अपने हाथों से बनाया था, अब इन्हीं हाथों से हम इसे मार भी रहे हैं। एल्सा ये भी सोचती है कि इसके अंदर तो मेरा डी एन ए है, लेकिन ड्रन इसी मौके का फायदा उठाकर ड्रन को अपनी दुम से मार देती है, जिससे एल्सा अपने हाथ में के पत्थर से उसे मारती है और अब इसी के साथ फाइनली ड्रन की मौत हो जाती है। जिसके बाद हमें एल्सा और उनकी बॉस दिखाई जाती है और हम ये देखते हैं कि एल्सा को बेबी होने वाला है और ये बेबी होता है ड्रन का, क्योंकि उसने अपना जेंडर चेंज कर लिया था इसी वजह से। एल्सा के बॉस उसे कहते हैं कि जो प्रोटीन तुम लोगों ने हमें दिया था उससे कंपनी को बहुत ज्यादा बेनिफिट हुआ और अब कंपनी इस रिसर्च को आगे बढ़ाना चाहती है और इस रिसर्च को एल्सा के होने वाले बच्चे के साथ ही आगे बढ़ाया जा सकता था। अब जबकि एल्सा ने अपनी जिंदगी पर रिस्क लेकर अपने पति को खोकर इस कंपनी के लिए बहुत मेहनत की थी, इसीलिए कंपनी एल्सा को काफी बड़ी अमाउंट देती है, क्योंकि एल्सा एक जेनेटिक साइंटिस्ट थी और ना चाहकर भी इस रिसर्च को आगे बढ़ाना चाहती थी। और इसी के साथ इस मूवी का यहीं पर दी एंड हो जाता है। अगर एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की मूवी एक्सप्लेनेशन पसंद है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मैंने अपलोड की हुई हर वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मैं फिर मिलूंगी एक नई मूवी में एक नई एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching me. Thank you.